ज्वाली उपमडल के अंतरगत पॉंग जील के मध्य स्थित बाधू दी लड़ी एतिहासिक स्थल पर परियटकों की जील के पानी के साथ अटखेलियां महेंगी पड़ सकती हैं पॉंग जील के गहरे पानी के किनारे पर परियटक खड़ा होकर सेलफी ले रहे हैं जबकि उनको इस बात का ज़रा भी ध्यान नहीं है कि एक पैर आगे धरने से मौत हो सकती है रोजाना सैंकरों परियटक यहां आकर पानी के किनारे बैठ कर सेलफी आ लेते हैं और जरजर हो चुकी मीनार के उपर चड़कर सेलफी आ लेते हैं लेकिन प्रशासन बेक पर बैठा है इस बारे SDM जवाली विचितर सिंग ने कहा कि परियटक जील के पानी किनारे खड़ा नहों और नहीं सेलफी लें उन्होंने कहा कि जील का पानी काफी गहरा वदलदल है अजील में नहाने का प्रयास न करें उन्होंने कहा कि पुलीस की गश्ट लगवाई जाएगी पानी में उतरने के बी कỌई कोशिश करते हैं लोगों को यह जानकारी नहीं कि वह जो पानी है वह उसके साइड्स है उसमें डलल है उसमें कोई भी बीच में जाएगा तो उस डलल में तो मैं तो यही कहूंगा कि लोग जो है वहां मंदर में जुरू जाएं लेकिन वहां पर अन्नसेसरी रिस्क ना लें और पानी में ना जाएं क्योंकि वहां पर वह बहुत ही खतरना को सकता है की बीच हटके हमें है नए से रखते अपना नाम कमाना है हमें आगे बढ़ते जाना है जॉन दोई देटी आप लीडोई आट पीजीती जंजेडी वोशन जूलर्ज अन्मोल रिष्टों के लिए